Hello friends, welcome to wifi study dot com, one stop destination for all competitive exam. Friends, इस वीडियो में हम प्रेजेंट कर रहे हैं आपके लिए current affair two thousand sixteen November fourth week Hindi के अंदर। तो नवंबर फोर्थ वीक के अंदर दुनिया के अंदर, इंडिया के अंदर और banking सेक्टर में, स्पोर्ट्स में जो भी इंपॉर्टेंट हुआ है वो अपन सभी कवर अप करेंगे फ्रेंड्स, और इस वीडियो में देखेंगे एक एक सेक्शन को अलग से देखते हुए। तो फ्रेंड्स, ये हमारी वाईफाई स्टडी ऐप है। अगर आपको एप्लीकेशन के थ्रू प्रिपरेशन करना है तो आप हमारी वाईफाई स्टडी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आपको मिलेगा daily current affair, G K test, दोनों ही फॉर्मेट में, हिंदी में और इंग्लिश में, और आप इसे गूगल प्ले से डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऐप आपके सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि banking, S S C, U P S C, railway और बाकी सभी एग्जाम्स के लिए भी। फ्रेंड्स, ये पेज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी एक पेन ड्राइव कोर्स है जिसके अंदर A to Z vocab videos pen drive course है ये, जिसके अंदर आपको सिक्सटी वीडियोस मिलेंगे और थ्री थाउजेंड वर्ड्स की वोकैब्स है जो कि हमने कवर करी है और सभी ट्रिक्स के साथ में कवर करी है, जो कि बहुत ही ईजी है और कोई भी उसको वोकैब्स को बहुत ही आसानी से याद कर सकता है। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप कॉल कर सकते हैं या हमें ईमेल कर सकते हैं support at wifi study dot com के ऊपर। फ्रेंड्स, अगर आपको एप्लीकेशन के थ्रू प्रिपरेशन करनी है वोकैब्स के, तो एक हमारी वोकैब्स है, वोकैब ट्वेंटी फोर नाम से एक एप्लीकेशन है जिसके अंदर आप वोकैबुलरी की प्रैक्टिस कर सकते हैं और कई सारे नए वर्ड्स हैं जो कि हिंदू एडिटोरियल से और कई भी और भी कई सारे न्यूज़पेपर से रिलेटेड हैं, और इसको आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से और आप अपनी प्रिपरेशन को एक अच्छा अच्छा मोड दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप हमें सब्सक्राइब करें। अगर सब्सक्राइब करने के बाद हम आपको और वीडियो और कंटेंट और कई सारे इंपॉर्टेंट मटेरियल प्रोवाइड करेंगे जिससे आपको प्रिपरेशन करने में हेल्प होगी। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल सेक्शन से, उसके बाद चलेंगे नेशनल की तरफ, then trade and banking, सभी हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कवर अप करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहला important question, Antonio Costa, who will be the chief who will be the chief guest on the Pravasi Bharatiya Divas two thousand seventeen, is the prime minister of which country? तो जो डॉक्टर डॉक्टर एंटोनियो कोस्टा हैं वो चीफ गेस्ट अपने प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार सत्रह के बनेंगे। तो ये कौन से देश के प्रधानमंत्री हैं? तो देखते हैं इससे related news. Antonio Costa, the prime minister of the Republic of Portugal, has accepted an invitation from the from the P M Narendra Modi to be the chief guest at the fourteenth Pravasi Bharatiya Divas convention to held from nine to seven to nine January at the at Bengaluru. So friends, इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो कि आपको याद रखना है। पहला तो इसके अंदर अपने जो चीफ गेस्ट हैं वो एंटोनियो कोस्टा है, दूसरे ये पोर्चुगल के प्राइम मिनिस्टर हैं, और तीसरा आपको ये ध्यान रखना है कि इस बार का जो प्रवासी भारतीय दिवस होगा वो बेंगलुरु के अंदर होगा, कर्नाटक के अंदर, और सेवन से नाइन जनवरी के। और माइकल माइकल अश्विन है जो कि वाइस प्रेसिडेंट है रिपब्लिक ऑफ सरीनेम के, तो वो बनेंगे यहाँ पे special guest at the youth Pravasi Bharatiya Divas. तो यूथ प्रवासी भारतीय दिवस के अंदर तो जो सरीनेम के रिपब्लिक सरीनेम के वाइस प्रेसिडेंट है अश्विन, वो माइकल अश्विन, वो होंगे चीफ गेस्ट। और जो मेजर इवेंट है जो प्रवासी भारतीय दिवस है यूथ के अलावा वाला, उसके अंदर होंगे एंटोनियो कोस्टा। तो पोर्चुगल के आपके थोड़ा और इंपॉर्टेंट देखिए, पोर्चुगल की कैपिटल वो लिस्बन है और करेंसी यूरो है। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो आपको ध्यान रखना है और आपके पेपर में बहुत काम आएगा।
अगला क्वेश्चन है which is the top Indian university according to the Q S rating for two thousand sixteen seventeen. तो क्यू एस रेटिंग के अकॉर्डिंग भारत की टॉप यूनिवर्सिटी कौन सी है? तो देखते हैं इस related news. I I T Kharagpur is the India highest rank institution featuring the top hundred Q S graduate employment ranking two thousand sixteen seventeen. तो आई I T Kharagpur India की तरफ से टॉप टॉप यूनिवर्सिटी बताई गई है क्यू एस रेटिंग के अंदर टू थाउजेंड सिक्सटीन सेवनटीन के अंदर। और it is the only institution other than I I T Bombay to feature in top hundred. तो I I T top I I T Bombay के अलावा खड़गपुर ही है, ये दो ही इंस्टीट्यूट है जो कि टॉप हंड्रेड के अंदर है। और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और एम I T को फर्स्ट और सेकंड रैंक दी गई है, while China Tsinghua University grab third place. तो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और Massachusetts Institute of Technology M I T को फर्स्ट और सेकंड रैंक इसके अंदर दी गई है। और इंडिया की तरफ से टॉप यूनिवर्सिटी बताई गई है I I T Kharagpur. Which country will preside two thousand seventeen Energy Club of Shanghai Cooperation Organisation. तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के के बारे में, एस सी ओ के बारे में जानना ज़रूरी है। ये एस सी ओ है क्या? शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको यूरेशियन ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, यूरो एशियन। ये एक पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है which was founded in two thousand one. तो टू थाउजेंड वन में ये फाउंड फाउंड हुई थी और इसका शंघाई के अंदर, और इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग के अंदर। तो इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग के अंदर एस सी ओ का। ओके, और एस सी ओ के जो इस वक्त जो सेक्रेटरी जनरल है सेक्रेटरी जनरल है वो राशिद राशिद ओलिमो। और इस देश के छः तो मेंबर हैं, छः ऑब्जर्वर हैं और छः डायलॉग पार्टनर्स हैं और तीन गेस्ट हैं। और इंडिया इसके अंदर ऑब्जर्वर के स्टेटस में है। इंडिया को यहाँ पे इंडिया और पाकिस्तान दोनों को ही ऑब्जर्वर का स्टेटस दे रखा है। और इसके छः मेंबर हैं और छः ऑब्जर्वर, छः डायलॉग पार्टनर, तीन गेस्ट। ओके, ये सब इसके इससे रिलेटेड है। और एस सी ओ के बारे में आपको हेडक्वार्टर याद रखना है, इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो भी ध्यान रखना है। और ये ऑर्गेनाइजेशन क्या है? यूरो एशियन, यानी कि यूरोप प्लस एशिया दोनों की ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसकी टू थाउजेंड सेवनटीन की जो एनर्जी क्लब है उसकी जो सीट है वो किस कंट्री को मिलेगी, देखते हैं इस related news. Turkey will chair the energy club of the Shanghai Cooperation Organisation the seventeen, became the first non S C O country to hold its term presidency. तो इस साल के जो टू थाउजेंड सेवनटीन के जो प्रेसिडेंसी चेयर है वो मिलेगी टर्की को, और टर्की बनता है पहला नॉन एस सी ओ country जिसके पास ये चेयर जाएगी। तो आपका आंसर है टर्की। तो टर्की की कैपिटल है अंकारा और उसकी करेंसी है लीरा। प्राइम मिनिस्टर है रिसेप ताइचिप एर्डोगन, टाइप एर्डोगन, ये इसके ये इसके प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो आपको याद रखना है। What is India's rank in the measuring the Information Society report two thousand sixteen? तो इंफॉर्मेशन सोसाइटी रिपोर्ट टू थाउजेंड sixteen के अंदर इंडिया की रैंकिंग क्या है, देखते हैं news. U N International Telecommunication Union release the two thousand sixteen edition of the measuring the Information Society report, जहाँ पे एक वन सेवेंटी फाइव इकोनॉमीज के अंदर दुनिया के अंदर रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने इसको टॉप किया है और इंडिया की रैंकिंग है यहाँ पे वन थर्टी एट।
और दो हज़ार पंद्रह में इंडिया की रैंकिंग थी एक सौ पैंतीस पोजीशन पे, तो इंडिया तीन पोजीशन नीचे आ गया और अभी पहुंच गया एक सौ अड़तीस रैंक के ऊपर। ओके, और इसको हेड किया है रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने इसकी रिपोर्ट को पब्लिश किया है। तो इंफॉर्मेशन सोसाइटी रिपोर्ट, तो इंडिया की रैंकिंग है यहाँ पे एक सौ अड़तीस, तो आपका आंसर हुआ C. On which date International Day for the Elimination of Violence Against Women is observed? तो International Day for the Elimination of Violence of Against Women किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो देखते हैं news. International Day for the Elimination of Violence Against Women was observed on November twenty fifth two thousand sixteen across the world. तो नवंबर पच्चीस को ये ऑब्जर्व किया जाता है International Day for the Elimination of Violence Against Women. और इस साल की जो थीम थी वो थी Orange the World, raise funds to end violence against women. Orange the World, तो ये थीम भी इंपॉर्टेंट है अगर आप यू पी एस सी की एग्जाम फाइट कर रहे हैं तो, अदरवाइज बाकी एग्जाम्स के लिए थीम्स इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अब वैसे आपका आंसर हुआ यहाँ पे सी, पच्चीस नवंबर, twenty fifth November. New Zealand most search by the Indian tourist in two thousand sixteen. तो न्यूजीलैंड बनता है ऐसा देश जो कि इंडियंस ने सबसे ज़्यादा, इंडियन टूरिस्ट ने सबसे ज़्यादा इंटरनेट के ऊपर सर्च किया है। तो New Zealand was the most search country by the Indian travellers in two thousand sixteen with travel search increase by fifty two percent this year with compare to two thousand fifteen according to a new Skyscanner survey. Australia became the second search destination और Malaysia and U K witness further increase in their travel researches. तो ये न्यूजीलैंड है जो कि इस वक्त इस साल टॉप सर्च किया गया है इंडियन टूरिस्ट के द्वारा, और इसकी कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है डॉलर, प्राइम मिनिस्टर है John Philip Key. Which country has invited Crown Prince Vajiralongkorn Longkorn to be the new king? तो वजीरालोंगकॉर्न को नया किंग बनाने के लिए कौन से कंट्री ने इन्वाइट किया है? देखते हैं news. Thailand parliament invited Crown Prince Vajiralongkorn to be the new king, completing a formal step for the heir apparent to take the throne following the death of his father last month. तो उनके जो फादर थे उनकी डेथ हो गई थी लास्ट मंथ, और अभी इनको इनको प्रिंस को वहाँ का क्राउन सौंपा गया है, तो जिनका नाम है वजीरा वजीरा लॉन्गकॉन। तो ये है थाईलैंड के थाईलैंड के किंग ये बनाए जाएंगे। थाईलैंड कैपिटल है बैंकॉक और करेंसी है बाट। Which is the dictionary dot com which is the dictionary dot com two thousand sixteen word of the year? तो according to the dictionary dot com two thousand sixteen word of the year कौन सा है? तो देखते हैं न्यूज़। तो डिक्शनरी डॉट कॉम ने चूज़ किया है जीनोफोबिया को, which means fear or hatred of foreigners, people from different cultures or strangers. तो जीनोफोबिया को इन्होंने अपना वर्ड ऑफ the year के तौर पे बताया है, जिसका मतलब होता है fear or hatred of foreigners, strangers, different cultures. Okay, it is a second second major outlet to make their two thousand sixteen selection following Oxford choice to anoint post truth earlier this month. तो हमने आपको पहले बताया था कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जो इस साल का वर्ड ऑफ the year था वो था पोस्ट ट्रूथ, और डिक्शनरी डॉट कॉम के अकॉर्डिंग है जीनोफोबिया। तो आपका आंसर है सी। सो फ्रेंड्स, ये सारे इंटरनेशनल न्यूज़ थे इंपॉर्टेंट जो हमने कवर अप करी। अब देखते हैं national news. Which is the world most expensive retail location? तो वर्ल्ड की सबसे एक्सपेंसिव रिटेल लोकेशन कौन सी है? देखते हैं news. National capital upscale Khan Market has slipped two position to the world twenty eight most expensive retail location, even as it continue to be the costliest place to hire a shop in the country, says Cushman and the Wakefield. तो New New York Upper Five Fifth Avenue continue to remain the world most expensive retail location, narrowing ahead of Hong Kong Causeway Bay. तो वर्ल्ड की सबसे महंगी जो रिटेल जो प्लेस है वो है न्यूयॉर्क की Upper Fifth Avenue. Upper Fifth Avenue जो है वो वर्ल्ड की सबसे महंगी रिटेल लोकेशन है, जिसको खरीदना सबसे ज़्यादा महंगा है। उसके बाद में सेकंड है हांगकांग का कॉजवे बे, और इंडिया का खान मार्केट पहुंचा है ट्वेंटी एट्थ प्लेस के ऊपर इस साल, और जो कि पहले ट्वेंटी सिक्स नंबर पे था और इस बार ट्वेंटी एट्थ पे नंबर पे पहुंचा है मोस्ट एक्सपेंसिव रिटेल लोकेशन के अंदर। तो आपका आंसर है वैसे दुनिया का जो सबसे एक्सपेंसिव रिटेल है अपर फिफ्थ एवेन्यू, जो कि न्यूयॉर्क के अंदर है। B H E L commission ninety three megawatt unit at R I L Hazira Hazira power plant. तो जो हजीरा पावर प्लांट है वहाँ पे भेल ने कमीशन किया है नाइन्टी थ्री मेगावाट यूनिट। तो state run power equipment maker B H E L has commission ninety three megawatt steam turbine based captive power power plant at Hazira in Gujarat for Reliance Industries Limited. Hazira, तो ये हाजिरा है गुजरात के अंदर, ओके, वहाँ पे इन्होंने कमीशन किया है। This is the second unit of the four into ninety three megawatt steam turbine based based C P P being set up by the B H E L for R I L at Hazira. तो हजीरा के लिए जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के लिए उन्होंने भेल ने ये लगाया है हाजिरा इन गुजरात। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि पावर प्लांट कहाँ पर है, हाजिरा कहाँ पर है, गुजरात के अंदर है। तो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Fifth international tourism mart was organised in which state? तो देखते हैं news. The Ministry of Tourism Government of India in association with the North Eastern states and the Bengal has organised the international tourism mart in Imphal, Manipur. So Imphal के अंदर इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है, जो कि कैपिटल है इसकी मणिपुर की। तो event was held in the city convention centre और इसको इनॉग्रेट किया था श्री ओकराम इबोबी सिंह ने, जो कि चीफ मिनिस्टर है कहाँ के, मणिपुर के। तो आपका ना आंसर है मणिपुर, डी आपका आंसर है मणिपुर। इम्फाल के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। Which is the first e assembly of India? देश की पहली ई असेंबली ऑफ इंडिया कहाँ पे ऑर्गेनाइज करी गई? तो देखते हैं news. The Palampur assembly constituency of Kangra district Himachal Pradesh become the first e assembly constituency of the country. तो ये e system was inaugurated in the state assembly speaker Brij Bihari Lal Buttal at the function held in the Palampur. तो पालमपुर पहला ऐसा देश का ऐसा ऐसी असेंबली बनी है जो कि ई असेंबली है, इलेक्ट्रॉनिक असेंबली है। तो जो आपका आंसर है पालमपुर, जो कि कहाँ पर है, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, हिमाचल प्रदेश के अंदर। On which date national constitution day is observe? तो संविधान दिवस किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो देखते हैं news. India observes its constitution day on November twenty six as it was on this day in nineteen forty nine the constitution assembly adopted the constitution. तो nineteen forty nine nineteen forty nine के अंदर छब्बीस नवंबर के दिन ही भारत ने अपना संविधान है उसको अडॉप्ट किया था और उसको एनफोर्स किया था छब्बीस जनवरी से नाइनटीन फिफ्टी से। तो इसी दिन हमने अपना संविधान अडॉप्ट किया था, इसीलिए इस दिन को हम जानते हैं नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे के तहत, यानी कि संविधान दिवस। और इस ओकेजन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो बुक का भी इनॉग्रेशन किया, जिनका नाम है updated version of the constitution of India and the making of the constitution. इन दो बुक का भी इनॉग्रेशन इनको ओकेजन पर इनको लॉन्च किया गया। तो आपका आंसर है वैसे छब्बीस नवंबर।
Which state celebrates Wangala harvest festival? तो कौन से स्टेट है जो वांगला हार्वेस्ट फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया था? तो देखते हैं news. Hundred of Garo tribals gathered here recently to celebrate the harvest festival of Wangala with much fervour here. The festival mark the end of a period of toil for farmers wanting a good output from their field. तो मेघालय के जो मेघालय है उन्होंने इस फेस्टिवल को, जो मेघालय की जो ट्राइब है गारो, यहाँ पे तीन ट्राइब्स है, गारो, खासी, जयंता। तो गारो ट्राइब जो है उन्होंने इस फेस्टिवल को एंजॉय किया और वांगला फेस्टिवल उन्होंने इसको मनाया है। तो आपका आंसर है मेघालय। मेघालय की जो कैपिटल है वो है शिलोंग। चीफ मिनिस्टर है यहाँ पे मुकुल संगमा और गवर्नर है शम्मू गंथनम। देखते हैं next news. George Yu has recently resigned as a chancellor of which university? तो कौन सी यूनिवर्सिटी के जॉर्ज ने अभी अभी इस्तीफा दिया है? तो देखते हैं news. The chancellor of the Nalanda University George Yu resigned sitting there earlier as he was assured of the university autonomy but now things has change. तो जो ना, नालंदा यूनिवर्सिटी है वहाँ से इन्होंने रिजाइन दिया है क्योंकि उनको इतने ज़्यादा राइट्स नहीं दिए गए जितने इनको कहा गया था। Earlier on twenty third November, Nobel laureate Amartya Sen ended his nine-year-long association with the Nalanda University, first as a chancellor and later as a member of the governing body. तो कुछ टाइम पहले ही अमर्त्य सेन जो कि भारत के नोबेल लिटरेट हैं, उनको ने भी यहाँ से इस्तीफा दिया है। नौ साल तक वो नालंदा यूनिवर्सिटी से जुड़े रहे, पहले चांसलर के तौर तौर पे, बाद में member of the governing board के तौर पे। तो आपका आंसर है वैसे यहाँ पे Nalanda University C. Goa will be the first state to go cashless from thirty first December. तो गोवा बन चुका है भारत का पहला ऐसा राज्य है जो कैशलेस हो जाएगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद में। पूरे गांव में, हर वहाँ के राज्य के अंदर ये अभियान चलाया जा रहा है कि कैसे आपको कैशलेस होना है, कैसे आपको फ़ोन यूज़ करके ट्रांजेक्शन करने हैं। तो सिंपल आपको स्टार डबल नाइन हैश आपको डायल करना है और उसके बाद में ट्रांजेक्शन करना है। ज़रूरी नहीं है आपके पास स्मार्टफोन हो, आपके पास कोई सा भी फ़ोन होगा तो उसके अंदर ये काम करेगा। तो स्टार डबल नाइन हैश दबाएंगे आप, उसके बाद ट्रांजेक्शन की लिस्ट आएगी और वहाँ से आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो जितनी भी आप छोटी मोटी ज़रूरत है सभी वहाँ पे कैशलेस हो जाएगी। तो गोवा की कैपिटल है पानाजी, चीफ मिनिस्टर है लक्ष्मीकांत पारसेकर और गवर्नर है Mridula Sinha. Radha Mohan Singh launches e Pashuhaat portal Pashuhaat portal. तो राधा मोहन सिंह ने लॉन्च किया है। ये कौन है Radha Mohan Singh? The union the union agriculture and the farmer welfare minister है Shri Radha Mohan Singh. Launch e Pashuhaat portal on the occasion of national milk day. तो नेशनल मिल्क डे के तौर पे ओकेजन पे इन्होंने इसको लॉन्च किया है। देखते हैं next question, which organisation ने recently included transgender as third gender? तो ट्रांसजेंडर एज थर्ड जेंडर कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली इंक्लूड किया है? तो देखते हैं related news. The Indian Railways and I R C T C has included transgender as their third gender in the option alongside male and female in the ticket reservation and the cancellation forms. तो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही तरीके की दोनों ही तरीके में ये फैसिलिटी दी गई है और ट्रांसजेंडर को एज ए थर्ड जेंडर अब जब रिजर्वेशन के अंदर या कैंसिलेशन फॉर्म्स में जगह दी गई है। तो आपका आपका आंसर है इंडियन रेलवेज, ए आपका आंसर है।
Humsafar train was recently flagged off from which station? तो हमसफ़र ट्रेन कौन से स्टेशन से फ्लैग ऑफ की गई? तो देखते हैं news. Prime Minister Narendra Modi has flag off the Humsafar train from Kushinagar that will pay that will go between the Gorakhpur and the Delhi Anand Vihar terminus. ये तीन दिन की ट्रेन है और इसके अंदर L E D screen display to show information about the station, train speed and will will have announcement system as well. तो इसके अंदर काफ़ी सारे टेक्नोलॉजी एड ऑन करी गई है, जैसे कि एल ई डी स्क्रीन, साथ में ट्रेन की स्पीड और अनाउंसमेंट सिस्टम। तो ये सभी इसके अंदर एड ऑन किया गया है। तो ये चलेगी कहाँ से? गोरखपुर और दिल्ली आनंद विहार के बीच में। तो आपका आंसर है कुशीनगर, सी आपका आंसर है। P M Modi launches India Indian police app to locate nearest police station. तो पीएम मोदी ने लॉन्च किया है इंडियन पुलिस का एप्लीकेशन, जिसके से आपका नियरेस्ट जो पुलिस स्टेशन है वो आप लोकेट कर सकते हैं। The, this Android and iOS supported app not only provide the list of nearby police station but also delivers added information about the phone number, distance of the police station from the person location and they will take to reach the station. तो इस एप्लीकेशन के अंदर कई सारी और भी सुविधाएं हैं। एंड्रॉयड और आईओएस पे ये सपोर्ट करेगा कि कितना दूरी पे आपका पुलिस स्टेशन है और कितनी देर में पुलिस आपके पास पहुंचेगी और आपकी लोकेशन और साथ में फ़ोन नंबर। तो ये सारी चीज़ों के साथ में इंडियन पुलिस ने एप्लीकेशन लॉन्च किया है, जिसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसको लॉन्च किया है लोगों के लिए। National Milk Day is observed on which date? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो नेशनल मिल्क डे कौन से दिन पर ऑब्जर्व किया जाता है? तो देखते हैं news. All dairy cooperative across the cooperatives across the country are celebrated National Milk Day on November twenty six. तो नवंबर ट्वेंटी सिक्स को नेशनल मिल्क डे ऑर्गेनाइज किया जाता है। ऑन the occasion of, और इस दिन क्या है, इस दिन बर्थ हुआ था किनका? डॉक्टर वर्गेस कुरियन का, जिनको फाउंडर या फिर फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन कहा जाता है। तो Doctor Verghese Kurien is known as the milk man of India. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको ध्यान रखनी है। तो आपका आंसर है twenty six November, National Milk Day. Asia first cycle highway was recently open in which state? तो एशिया का पहला साइकिल हाईवे कौन से स्टेट के अंदर ओपन किया गया? तो देखते हैं news. Uttar Pradesh now has India's first cycle highway, a first of its kind project. Twenty two zero seven kilometre long cycle highway run between the Etawah and Agra and was declared open recently. तो दो सौ सात किलोमीटर का ये रनवे है जो जो कि इटा इटावा और आगरा के बीच में ओपन किया गया है। तो आपका आंसर है उत्तर प्रदेश, डी आपका आंसर है। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, चीफ मिनिस्टर है इस वक्त अखिलेश यादव और गवर्नर है Ram Naik. Losar festival being celebrated in Jammu and Kashmir. तो लोसर आपको ध्यान रखना है कि ये फेस्टिवल कहाँ ऑर्गेनाइज किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में किया जाता है। कहाँ पे? लद्दाख रीजन के अंदर। To mark the beginning of a new year in the Himalaya region. तो न्यू ईयर वहाँ पे बनाया जाता है हिमालय रीजन के अंदर इस टाइम पे। Losar is a Tibetan word for new year. तो न्यू ईयर का का तिब्बतन वर्ड है Losar. And this festival is an important social and religious celebration in Ladakh. तो जम्मू एंड कश्मीर की कैपिटल है जम्मू विंटर्स में और श्रीनगर में, और समर्स में श्रीनगर। चीफ मिनिस्टर है यहाँ पे महबूबा मुफ्ती और गवर्नर है नरेंद्र नाथ वोहरा। अब देखते हैं ट्रेड एंड banking से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
देखते हैं next question. Airtel Payment Bank has started a pilot of its banking services in which state recently? तो एयरटेल पेमेंट बैंक है, उन्होंने स्टार्ट किया है अपना पायलट प्रोजेक्ट banking सर्विसेज में, कहाँ पे, कौन से स्टेट में लॉन्च किया है? तो देखते देखते हैं news. Airtel Payment Bank, a subsidiary of Bharti Airtel, rolled out a pilot of its banking services in Rajasthan. It has become the first payment bank to go live in the country. तो Airtel Bank would commence the pilot with banking points at ten thousand Airtel retail outlets. The aim क्या है इनका? Testing system and process ahead of its pan India launch. Okay, तो ये कहाँ पे स्टार्ट किया गया? राजस्थान के अंदर इसको स्टार्ट किया गया है। तो ये पायलट प्रोजेक्ट है जो कि banking सर्विसेज को रिलेटेड किया गया है। Which institution has been asked by the government to dis, uh, disburse rupees twenty one thousand crore to the farmers? तो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसको गवर्नमेंट ने कहा है इक्कीस इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए फार्मर्स को देने के लिए? तो देखते हैं news. NABARD to disburse rupees twenty one thousand crore to farmers. तो जो नाबार्ड है, नेशनल जो आपका बैंक है जो कि एग्रीकल्चर के लिए है, तो इसको ये बोला गया है National Bank for Agriculture and the Rural Development को कि ये इक्कीस हज़ार करोड़ फार्मर्स को दे टू हेल्प करने करने के लिए उनको to sow winter crops like wheat ahead of sowing season, ताकि वो अपने क्रॉप ले सकें, विंटर क्रॉप्स वहाँ पे उगा सकें। तो और देखिए नाबार्ड का जो फाउंडेशन है वो हुआ था नाइनटीन एटी टू के अंदर, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर और इसके चेयरपर्सन है अभी हरीश कुमार भानवाला। तो ये थोड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि आपको और ध्यान रखनी है। और ये क्यों किया गया है? The government demonetisation moves has badly hit farmers leaving them without cash just ahead of the sowing season. तो जो डीमोनेटाइजेशन की वजह से क्या हुआ कि बिल्कुल भी पैसे की किल्लत आ गई है फार्मर्स के पास में, इसीलिए ताकि उनको क्रॉप लेने में, उनके जो बीज लेने में उनको दिक्कत ना हो, इसीलिए ये मूव लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। Yes Bank Gujarat Roadways join hands to digitise bus travel payments. तो Yes Bank, the fifth largest private sector bank, has announced a partnership with the Gujarat State Board State Road Transport Corporation to digitise payments of its bus tickets for its customer. तो येस बैंक और गुजरात स्टेट रोड कॉरपोरेशन ने डिजिटाइज पेमेंट करने के लिए टाइप किया है ताकि बस टिकट्स वो डिजिटाइज कर सकें। तो येस बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में और it was founded in two thousand and four. Which bank has recently launched contactless debit card? तो कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड कौन से बैंक ने रिसेंटली लॉन्च किए हैं? तो देखते हैं news. The South Indian Bank has launched a contactless debit card which will make use of the near field communication technology. तो N F C technology use करके कराया किसने? साउथ इंडियन बैंक ने। तो आपका आंसर हुआ बी, साउथ इंडियन बैंक। तो और इसका it was founded in nineteen twenty nine और हेडक्वार्टर है इसका केरला के अंदर। Which of the following has teamed up with the S B I P N B for setting up mobile A T M? तो कौन से ऐसे ही S B I P N B के साथ में टाई अप किया है कंपनी ने to setting to setting up mobile A T Ms? तो देखते हैं news. After petrol pumps cash can now be withdrawn by swapping debit cards at the select Ola cabs as India's largest ride hailing service partner with lender like S B I and P N B. तो ओला अब बाद में पेट्रोल पंप के बाद में किसके जो ओला की कैब्स है वहाँ पे भी आप विड्रॉ कर सकते हो अपने डेबिट कार्ड स्वैप करके। Kolkata Ola is partner partnered with the P N B while for Hyderabad it was collaborated with S B I and the Andhra Bank. तो आपका आंसर है यहाँ पे ओला cabs.
ए आपका आंसर है। Who is the head of the committee to identify possible mode of digital payment across different sectors? तो कौन से हेड ऑफ the committee बनाए गए हैं तो possible digital payments different sectors में उसको बढ़ावा देने के लिए कौन सी कमेटी के कौन हेड बनाए गए हैं? तो देखते हैं news. The central government has set up a high level committee to identify possible modes of digital payment across different sectors. और इस कमेटी के हेड बनाए गए नीति आयोग के जो सी ई ओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है अमिताभ कांत को बनाया गया है। To measure to make online transaction between government and the citizen cheaper than cash transaction. तो और नीति आयोग के was founded in two thousand fifteen, इसके चेयरपर्सन है प्राइम मिनिस्टर, सी ई ओ है Amitabh Kant and vice chairperson कौन है? अरविंद पनगरिया। तो आपका आंसर है यहाँ पे C Amitabh Kant. Which bank has announced the transition transform hundred village into digital villages? तो कौन से बैंक ने अनाउंस किया है कि वो सौ विलेजेस को डिजिटल विलेज के तौर पे ट्रांसफॉर्म करेगा? तो देखते हैं news. I C I C I bank announce that it will transform hundred villages into digital bank in as many days as parts of its continuing effort to provide digital ecosystem across the country including rural India. और यहाँ it was founded in nineteen ninety four, headquarter है इसका मुंबई के अंदर और सी ई ओ है चंदा कोचर। तो आपका आंसर है यहाँ पे I C I C I bank. What is India's revised growth forecast for the year sixteen seventeen by the Morgan Stanley? तो मॉर्गन स्टेनले ने जो फोरकास्ट करी है टू थाउजेंड सिक्सटीन सेवनटीन की रिवाइज्ड ग्रोथ फोरकास्ट रेट वो कितनी है? देखते हैं news. American Morgan Stanley has lowered its growth forecast for seventeen to seven point three from seven point seven earlier on account of currency replacement programme. तो सेवन पॉइंट सेवन से सेवन पॉइंट थ्री पे बताइए, सिर्फ पॉइंट फोर परसेंट कम करा है मॉर्गन स्टेनले ने डीमोनेटाइजेशन के बाद में इंडिया की ग्रोथ। हालांकि जो मनमोहन सिंह अपने एक्स प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने दो परसेंट की कटौती का बोला है कि जो ग्रोथ रेट है वो दो परसेंट कम हो जाएगी, लेकिन जो मॉर्गन स्टेनले हैं उन्होंने बोला है सिर्फ पॉइंट फोर परसेंट ही कम होगी। We we are cutting our forecast seventeen eighteen growth to seven point three from seven point seven and two thousand eighteen की ग्रोथ है वो seven point seven from seven point eight said Morgan Stanley in a report. And it was founded in nineteen thirty five, headquarter इनका न्यूयॉर्क के अंदर और यहाँ के सी ई ओ को है James P Gorman. Which company has launched Lite Wallet app recently? तो Lite wallet wallet app recently कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया है? तो देखते हैं news. Digital wallet firm MobiWink has launched a digital light version of its mobile application targeting smartphone users and small business owners who face challenges of slow internet connectivity that hampers across the digital payment. तो ये जो बहुत ही लाइट ऐप बनाई गई है जिसका साइज एक एम बी से भी कम है and it can be download within thirty seconds और by giving a miss call on a phone number. सिर्फ तीस सेकंड के अंदर अंदर ये डाउनलोड हो जाएगी और या फिर मिस कॉल दे सकते हैं फ़ोन पे, वहाँ से डाउनलोड इसको कर सकते हैं। तो आपका आंसर है MobiWink. Which has became India's new economic capital as per latest data release by Oxford Economics? तो नई देश की नई इकोनॉमिक कैपिटल किस कौन से सिटी को बताई गई है बाय the Oxford economics? तो देखते हैं news. Mumbai rank thirty first among Top fifty metropolitan economic entities globally in two thousand fifteen as per the latest report, and Mumbai has been officially beaten by Delhi who secured thirty rank position. और दिल्ली ने सिक्योर कर लिए तीस तीस थर्टी पोजीशन ग्लोबली। तो आपका आंसर है न्यू दिल्ली। तो देश की जो नई इकोनॉमिक कैपिटल है वो बन चुकी है नई दिल्ली। Insolvency and the bankruptcy board bankruptcy board setups two advisory panels. तो two high level committee has been set up by the insolvency and the insolvency and the bankruptcy board of India. तो और ये एक नाइन मेंबर एडवाइजरी कमेटी है। Service provider headed by the educationist Mohandas Pai. तो मोहनदास पाई इसको ने इनको हेड कर रहे हैं। Utkarsh micro finance gets final note to set up small finance bank. तो उत्कर्ष माइक्रो फाइनेंस को आर बी आई से फाइनल नोट मिल गई है कि वो अपने छोटे स्मॉल फाइनेंस बैंक ऑपरेट कर सकता है। तो उनका नया नाम होगा Utkarsh small finance bank limited and is likely to start banking operation in November in early two thousand seventeen. Which bank has lowered co branded credit cards with Bajaj Finance? तो बजाज फाइनेंस के साथ में कौन सी बैंक है जो कि को ब्रांडेड करेगा अपने क्रेडिट कार्ड्स? तो देखते हैं news. R B L bank, one of the country's fastest growing scheduled commercial bank, and the Bajaj Finance, one of the most diversified non-banking financial corporation, announced a partnership to launch a series of co-branded credit cards for Indian customers. The first of these cards is proposed to be launched in fourth quarter of fiscal year two thousand seventeen. तो आर बी एल बैंक है जिन्होंने साथ में टाइप किया है, तो आपका आंसर है ए। और इनका हेडक्वार्टर है कोल्हापुर के अंदर आर बी एल का, महाराष्ट्र के अंदर, फाउंडेड इन नाइनटीन फोर्टी थ्री और सी ई ओ है Vishwavir Ahuja. Which bank has signed a corporate corporate agency agreement for the distribution of Bajaj Allianz general insurance product? तो कौन से कॉर्पोरेट एजेंसी ने एग्रीमेंट किया है Bajaj Allianz general insurance product को बेचने के लिए, कौन से बैंक ने साइन अप किया है? तो देखते हैं न्यूज़। केनरा बैंक है public sector bank and the Bajaj Allianz general insurance private general insurance company has signed a corporate agency agreement for the distribution of Bajaj Allianz general insurance product. तो केनरा बैंक के साथ में बजाज अलायंस ने काम स्टार्ट किया है, तो आपका आंसर है सी। और केनरा बैंक का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु के अंदर। It was founded in nineteen nought six and chairperson है T N Mano Manoharan. Amul has signed a pact with dash to sell products in the U S. तो अमूल ने कौन से कंपनी के साथ में डील करी है अपने प्रोडक्ट यू एस में बेचने के लिए? तो देखते हैं news. Home grown food brand Amul will now be now sell its product in the U S through online retailer Amazon global selling program. तो अमेजॉन के साथ टाई अप करके यू एस में अपने प्रोडक्ट बेचेगा अमूल। तो आपका आंसर है अमेजॉन ए। अब देखते हैं कुछ अपॉइंटमेंट्स जो कि इंपॉर्टेंट है। Who has been appointed as a U S ambassador to the United Nations? तो यूनाइटेड नेशन की यू एस एम्बेसडर किनको बनाया गया है? तो आपका आंसर है Nikki Haley. Nikki Haley is appointed as a U N ambassador to U N. तो आपका आंसर है ए। और ये पहली ऐसी फर्स्ट एवर ये पहली ऐसी Indian American cabinet rank officer किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में बनाई गई है। Yaduveer Singh Malik appointed as a new N H A I chairperson. तो यदुवीर सिंह मलिक को स्पेशल सेक्रेटरी बनाया है। NITI Aayog has been NITI Aayog special secretary with NITI Aayog has been appointed as a new chairperson of the National Highway Authority of India. तो यदुवीर सिंह कौन है अभी? स्पेशल सेक्रेटरी है नीति आयोग के अंदर, और अभी उनको अपॉइंट किया है चेयरपर्सन किसका? National Highway Authority of India का। और यह ऑर्गेनाइजेशन का फाउंड की गई थी नाइनटीन एटी एट में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। Who has been appointed as a interim chairperson of Tata Steel? Tata Steel के इंटरिम चेयरपर्सन किनको अपॉइंट किया गया है? तो साइरस मिस्त्री उनको बाद हटाने के बाद में अब किनको बनाया गया है next? O P Bhatt. O P Bhatt है जो कि जिनको टाटा स्टील का चेयरपर्सन बनाया गया है। तो आपका आंसर है ए, ओपी भट्ट। और इससे पहले भी दो और कंपनियों में साइरस मिस्त्री को हटा दिया गया है, जैसे कि टी सी एस और टाटा ग्लोबल ब्रेवेजेस है। Who has been appointed as a new Hockey India president? तो former hockey player Mariama Koshi took charge of Hockey India as president with immediate effects. तो मारियामा कोशी जो है उनको प्रेसिडेंट बनाया गया है और ये कौन है? फॉर्मर हॉकी प्लेयर हैं। तो आपका आंसर है D. Who has been appointed as a Pakistan new army chief? तो पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ किनको अपॉइंट किया गया है? तो देखते हैं news. Pakistan Prime Minister Nawaz Sharif picked Lieutenant General Qamar Javed Bajwa to replace ongoing army chief Raheel Sharif. तो राहील शरीफ को हटा के बजवा को वहाँ पे नया आर्मी चीफ बना दिया गया है। और पाकिस्तानी कैपिटल इस्लामाबाद, करेंसी है रुपी। तो आपका वैसे आंसर हुआ यहाँ पे B, Qamar Javed Bajwa. Who has been appointed as a new D G of military operation? तो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन का किनको अपॉइंट किया गया है? देखते हैं news. The army has appointed Lieutenant General A K Bhatt as new Director General of Military Operation D G M O, while promoted Lieutenant General Ranbir Singh to General Officer Commanding of the Strike One Corps. तो किनको बनाया गया है इस साल? रणबीर सिंह को बनाया गया है किसके? जनरल ऑफिसर कमांडिंग के, और ए के भट्ट को बनाया गया है डी जी एम ओ। तो आपका आंसर है A K Bhatt. Who will who will be the head of the Chief Minister Committee on Demonetization? तो चीफ मिनिस्टर कमेटी जो है डिमोनेटाइजेशन की, उनको कौन हेड करेंगे? देखते हैं news. The Union government decided to constitute a sub committee of the chief ministers of five states in the wake of demonetization of पाँच सौ हज़ार रुपये। और ये हेड करेगा कि जो आंध्र प्रदेश के जो सी एम है चंद्रबाबू नायडू, वो इस कमेटी को हेड करेंगे। तो आपका आंसर है बी, चंद्रबाबू नायडू। अब देखते हैं अवार्ड्स। देखते हैं next question. World Sanskrit Award two thousand fifteen has been given to the princess of. तो वर्ल्ड संस्कृत अवार्ड दो हज़ार पंद्रह है वो किनको दिया गया है, कौन से प्रिंसेस को दिया गया है? तो देखते हैं news. Princess Maha Chakri Sirindhorn of Thailand and the George Cardona Professor Emeritus University of Pennsylvania U S A were presented with the World Sanskrit Award for contributing towards study, advertising and the researching Sanskrit. तो संस्कृत के ऊपर रिसर्च करने के लिए, एडवर्टाइज करने के लिए, स्टडी करने के लिए दो लोगों को ये अवार्ड दिया गया है, एक तो है महाचक्री सिडॉन किसके, थाईलैंड के जो प्रिंस है, और दूसरे जॉर्ज कार्डोना जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया यू एस ए के अंदर है। तो इन दोनों को ये अवार्ड दिया गया है, किनके द्वारा दिया गया है? वाइस प्रेसिडेंट हामिद अंसारी के द्वारा दिया गया है। और Sirindhorn was awarded for the year two thousand fifteen, while George Cardona was awarded for the year two thousand sixteen. तो देखिए ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पहला फिफ्टीन का आपका आंसर है थाईलैंड, और ये कौन है? माच चक्री सिरधौन है, थाईलैंड के जो प्रिंस है प्रिंसेस है, इनको ये अवार्ड दिया गया है। और टू थाउजेंड सिक्सटीन का जो अवार्ड दिया गया है वो जॉर्ज कार्डोना को दिया गया है, ये यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया यू एस ए के अंदर है। तो ये दोनों ही नाम आपको याद रखना है। थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक, करेंसी है बाट, प्राइम मिनिस्टर है Prayut. Journalist Malini Subramaniam honoured with the Press Freedom Award. तो मालिनी सुब्रमण्यम को कंट्रीब्यूट करने के लिए news welfare scroll dot in के अंदर was among the journalist honoured by the committee to protect journalist with its annual international press freedom award for their commitment to a free press despite the threats, imprisonment and exile. तो मालिनी सुब्रमण्यम को काफ़ी प्रेस के फ्रीडम के लिए काफ़ी तौर पर काम करने के बाद में ये अवार्ड दिया गया है, press freedom award. Which company has been awarded with the Aqua Foundation Excellence Award two thousand sixteen for sustainable development in mining? तो एक्वा फाउंडेशन एक्सीलेंस अवार्ड किनको दिया गया है टू थाउजेंड सिक्सटीन का for sustainable development in mining के तौर पे? तो देखते हैं news. O M Q Ore Mines and Quarries division of Tata Skill Tata Steel has been conferred with the Aqua Foundation Excellence Award two thousand sixteen under the category of sustainable development in the mining sector. The award was given at the international conference organized on sideline of the Water Smart Solution for Growing India in New Delhi. तो न्यू दिल्ली के अंदर ये अवार्ड इनको दिया गया, टाटा स्टील को दिया गया माइनिंग के तौर पर, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तौर पर इनको काम करने के लिए। तो आपका आंसर है C, Tata Steel. Who will be awarded with the Legend Award two thousand sixteen by the International Boxing Association? तो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के अंदर लेजेंड अवार्ड टू थाउजेंड सिक्सटीन किनको दिया है? तो देखते हैं news. Indian boxer M C Mary Kom is is all set to get the Legend Award from A I B A on seventieth anniversary on December twenty. And ये कौन है? अपनी देश की ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट भी और पांच टाइम वर्ल्ड चैंपियन है मैरी कॉम, और ये अभी राज्यसभा की मेंबर भी हैं। ओके, और आपका आंसर है M C Mary Kom. Who has best won best actor award at the Asia Pacific Screen Award two thousand sixteen? तो एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड के अंदर बेस्ट एक्टर का अवार्ड किनको मिला है? तो देखते हैं news. Indian actor Manoj Bajpayee has won the best performance award by the actor at the tenth Asia Pacific Award screens, beating Nawazuddin Siddiqui who was awarded a special mention in the same category. तो अलीगढ़ मूवी जो कि हंसल मेहता की थी, उस परफॉर्मेंस के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। और नवाजुद्दीन सिद्दीकी को अनुराग कश्यप की रमन राघव के रोल के लिए अवार्ड दिया गया है। तो आपका आंसर है Manoj Bajpayee. Who has been awarded with the life time achievement award at the time Times Literature Fest. तो life time achievement award Times Literature Fest के अंदर किनको दिया गया है? तो देखते हैं news. Noted author Ruskin Bond was presented with the Lifetime Achievement Award at the Times Literature Fest for its outstanding contribution in the field of literature. तो आपका आंसर है रस्किन बॉन्ड, सी आपका आंसर है। Iranian film Daughter bags Golden Peacock at I double F I two thousand sixteen. तो जो ईरानियन फिल्म है Daughter, director by the Reza, कोई बेस्ट फिल्म अवार्ड दिया गया है Indian International Film Festival of India के अंदर। ओके, इस यहाँ पे the film also won the best actor award भी इन्हीं को दिया गया है, फरहाद को दिया गया है, जिन्होंने सिल्वर पीकॉक प्राइज और दस लाख रुपए उनको कैश में दिए गए हैं। तो इतना ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। UNESCO Salon competition Toonz win award for magical piano. तो मैजिकल पियानो एक शॉर्ट फिल्म थी जो कि टून्स मीडिया ग्रुप ने बनाई थी, उनको prestigious UNESCO Salon youth video competition two thousand sixteen award दिया गया है। And it is written by the Mayur Verma. और यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस के अंदर। Founded in nineteen forty five. General कौन है? Director general Irina Bokova. Which Indian film will be the screen at the United Nations headquarter? United Nation के हेडक्वार्टर पे कौन सी इंडियन फिल्म स्क्रीन की जाएगी? तो देखते हैं news. Bollywood megastar Amitabh Bachchan film Pink, which dealt with crime against women, has been invited for a special screening at the United States United Nations headquarters in New York. The seventy-three old actor who plays a lawyer in the film took a Twitter to make the announcement. तो आपका आंसर है पिंक। पिंक मूवी है जो कि फीमेल एम्पावरमेंट पे बनाई गई और यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर पे इसको दिखाया जाएगा। Vikas Krishnan Yadav selected for A I B A best boxer award. तो International Boxing Association has selected Vikas Krishnan for this year best boxer title for his excellent performance. और ये पहले इंडियन बॉक्सर है जिनको ये अवार्ड दी मिलेगा। अब देखते हैं sports related news. Nico Rosberg win F one title as Lewis Hamilton win Abu Dhabi. तो एफ वन का जो टाइटल है after finishing second at the Abu Dhabi Nico Rosberg को मिलेगा। और हैमिल्टन ने जीता है Abu Dhabi Grand Grand Prix, driving slowly in an attempt to bring other drivers into the battle, knowing he needed Rosberg to finish below third. Davis Cup Argentina beat Croatia. तो डेविस कप में अंदर अर्जेंटीना ने बीट किया है क्रोएशिया को थ्री टू से और जीत लिया है Davis Cup for the first time in the dramatic final in the Zagreb. तो क्रोएशिया की जो कैपिटल है वो है ज़ैग्रेब और यहाँ पे अर्जेंटीना ने यह डेविस कप जीत लिया है। और अर्जेंटीना की कैपिटल है इरीज और करेंसी है पीसो और प्रेसिडेंट है वहाँ पे Mauricio Macri. Who has won bronze medal at the I B S F World Snooker Championship? तो आई बी एस एफ के अंदर वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप के अंदर ब्रॉन्ज मेडल किन्होंने जीता है? तो fifteen time world champion Pankaj Advani suffered a two seven loss in the semifinal against Andrew Faggett of Wales to settle for a bronze medal at the I B S F World Snooker Championship. तो पंकज आडवाणी जो है उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो आपका आंसर है डी पंकज आडवाणी। अब देखते हैं death. Noted journalist Dilip Padgaonkar passes away. तो नोटेड जर्नलिस्ट है टाइम्स ऑफ इंडिया के जो एडिटर हैं, Indian edit Times of India editor Dilip Padgaonkar passes away in Pune. और ये फ्रांस में बहुत ही अच्छी नॉलेज थी and he join the Times of India as its Paris correspondent, serving in its various capacities before being appointed its director in nineteen eighty eight. और इनको यूनेस्को के अंदर यूनेस्को में भी इन्होंने अपनी सर्विस दी है और काफ़ी बड़े जर्नलिस्ट के तौर पर इनको जाना जाता है। तो उनकी रिसेंटली डेथ हुई है। Fidel Castro has passed away recently, was the former president of, ये बहुत ही बड़ा नाम है दुनिया के अंदर और अमेरिका और क्यूबा के जो रिलेशन है वो काफ़ी सालों से बहुत ही ख़राब थे। इस बार कोशिश करेंगे अच्छा करने की बराक ओबामा के द्वारा, और वहाँ के जो सबसे बड़े रिवोल्यूशनरी लीडर थे उनकी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। तो फिडल कास्ट्रो कौन थे? क्यूबा के ये लीडर थे और उनकी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। Cuba toppled the government in nineteen fifty five, introducing a communist revolution. He defend the U S for decades and serving many assassination plots. तो क्यूबा की जो कैपिटल है वो है हवाना, करेंसी है पीसो और प्रेसिडेंट है वहाँ पे रॉल कास्ट्रो। तो आपका आंसर है क्यूबा, ए आपका आंसर है। सो फ्रेंड्स, ये सारा इंपॉर्टेंट मटेरियल था जो कि आपके फोर्थ वीक ऑफ नवंबर से रिलेट करता है और इससे बाहर आकर क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी नहीं है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप हमें सब्सक्राइब करेंगे। So thank you and all the best.